Good morning everyone. Good morning बच्चों, सभी बच्चे क्लास में आ जाएं। आपकी क्लास बच्चों लाइव हो चुकी है and we I go we are going to have the session 43 for the daily vocabulary. तो सभी बच्चे फटाफट क्लास में पहुंचे। जी Ruby, good evening, good morning. Sabiya, Himani, good morning बच्चों। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने वर्क की। I welcome you on this channel English by Janmesh sir. A little progress every day adds up to big results, है ना। इसी पे वर्क करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और आज की कोटेशन को देखते हैं बच्चों। कोटेशन ऑफ टुडे is, देखो बच्चों कितना बढ़िया लिखा है, don't, don't be afraid to give up the good, है ना, don't be afraid to give up the good to go for the great. यानी कि आपको गुड को छोड़ना पड़ेगा और किस पे जाना है आपको बच्चों, you need to move towards the great. तो हमें उसे फियर नहीं होना चाहिए। We need not to fear from this change because change is necessary, mandatory है। तो चलिए बच्चों, संडे की मॉर्निंग में हम गुड मॉर्निंग के साथ इस कोटेशन के साथ में शुरू करते हैं अपने वर्क को। और आज का वर्ड है बच्चों आपका स्टाइफल। तो देखो आपने वर्ड पढ़ा था स्ट्राइफ, याद आ रहा है आपको? कल क्वेश्चन भी उसमें से बना है। स्ट्राइफ वर्ड पढ़ा है बच्चों आपने, और वर्ड पढ़े हैं। तो स्ट्राइफ का मीन्स होता है एक तरह से स्ट्रगल से, स्ट्रगल। लेकिन जब हम स्टाइफल की बात करते हैं इसका मीन्स क्या बनेगा, तो देखते हैं जरा इसमें stifle word we do have. तो देखो यहां पे लिखा है स्टार्व, भुखमरी, स्टम्बल, ठोकर खाना, स्मॉदर, एक तरह से सांस रुकना, या फिर स्टेजर, स्ट्रेस करना। तो क्या आंसर बनाएंगे बच्चों बताइए। तो स्टाइफल को अगर हम देखें इन चारों में से क्या आंसर बनाएंगे बच्चों? जी आबिदा, जूली, राखी, आंसर करें सब बच्चे। तो देखो बच्चों स्टाइफल का मीन्स अगर हम देखें तो इसका मीन्स होता है एक तरह से स्मोदर, यानी सांस लेने में परेशानी होना, एक तरह से सांस रुकना। तो जब हमें, अ, like, there is problem in breathing, this is, this is called stifle. तो स्टाइफल स्मोदर का मीन्स है एक तरह से सांस रुकना, करेक्ट बच्चों। तो आंसर हमारा क्या जाएगा, बी फॉर बॉम्बे, स्मोदर होगा। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं इसमें स्टेलमेट। स्टेलमेट तो देखो ऐसा लग रहा है स्टेलमेट से जैसे अपने मेट के साथ हम हों, लेकिन मेट के साथ में बच्चों हम क्या करते हैं हमेशा झगड़ा। तो इसका मीन्स क्या बन गया आंसर, डेडलॉक। डेडलॉक का मीन्स बेसिकली होता है जस का तस, जस का तस, यानी कि एक ऐसा डेडलॉक हो जाना जिससे सारी चीजें वही की वही थम जाएं, तो वो स्टेलमेट कहलाएगा, आपका डेडलॉक कहलाएगा। लॉन्ग टाइम से चल रहा है, डेडलॉक है, राइट।
नेक्स्ट वर्ड पे देखते हैं बच्चों, फोर्थ राइट। तो what do we mean by forthright? Answer करें आप लोग, क्या मतलब होगा? फोर्थ राइट हम किसे कहते हैं? ऑनेस्ट एंड आउटस्पोकन को, सीरियस एंड स्टबर्न को, स्ट्रॉन्ग एंड ब्रेव को, या बच्चों विलिंग एंड डिटरमाइंड को, किसको हम बोलेंगे? जी सभी आप good morning, very good morning. तो बच्चों अगर हमें फोर्थ राइट कहना है तो देखो इसका मतलब है फोर्थ राइट, तो फोर्थ का मीन्स है जो कुछ भी बना लेंगे, चौथी बार भी राइट है। जब कोई पर्सन एक बार, दो बार, तीन बार, हाँ ए बिल्कुल सही है राखी जूली, तो बच्चों इसको क्या कहेंगे? ऑनेस्ट एंड आउटस्पोकन। तो ऑनेस्ट एंड आउटस्पोकन कौन बनेगा? फोर्थ राइट पर्सन। तो ऐसा पर्सन जो ऑनेस्ट एंड आउटस्पोकन होता है, खूब बोलता है, है ना, कुछ भी कह देता है, ऑनेस्ट है लेकिन फोर्थ राइट कहलाता है। अब बच्चों चौथा वर्ड आपका जाएगा डिस्क्रीट। तो कैसे आप बनाएंगे डिस्क्रीट को, बताइए। How would you made this work, आप कैसे आंसर करेंगे? प्रूडेंट, ओके, डिस्क्रीट का प्रूडेंट, ठीक है, बिल्कुल सही है बच्चों। डिस्क्रीट का मीन्स एक तरह से क्या होता है, एक ऐसा पर्सन जो केयरफुल हो, careful about his doings, about his actions, अपने एक्शंस को लेके, मतलब वो अपने एक्शंस को बहुत ध्यानपूर्वक इसलिए करता है जिससे कि उसे बाद में डिसअपॉइंटमेंट ना मिले, वो डिसअपॉइंटेड ना हो। तो आंसर आपका क्या बना बच्चों यहाँ पे? प्रूडेंट। तो डिस्क्रीट का मीन्स है प्रूडेंट, केयरफुल। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं पोर्टेंड। पोर्टेंड बताओ बच्चों क्या बनेगा? अच्छा ये बताओ फोर शेडो क्या होती है? Foreshadow, F O R E, foreshadow. देखो फोर का मीन्स होता है पहले ही, पहले ही, और शेडो का मीन्स है शेडो आ जाना, यानी कि किसी के आने से पहले शेडो। और जरा मुझे बताओ शेडो किसके लिए आती है बच्चों? शेडो का मीन्स किससे होता है? शेडो का मीन्स होता है एक तरह से परछाई जो होती है वो क्या नेगेटिव को शो करती है। तो हम क्या कहते हैं, फोर शेडो होना का मतलब है आने वाले, एक तरह से हम इसे कहेंगे indication of the, of the future, यानी कि फ्यूचर में होने वाली घटनाओं का पहले से ही इफेक्ट आ जाना, उसे पोर्टेंट कहते हैं, दैट इज कॉल्ड पोर्टेंट। तो पोर्टेंट या बच्चों फोर शेडो एक ही बात है। हाँ, परछाई का मतलब है कि आगे आने वाली मुसीबत या मुश्किल का हमें पहले ही पता चल गया, इसको पोर्टेंट कहते हैं, इसको फोर शेडो कहते हैं। अब देखो बच्चों अगला वर्ड है ओडियम। ओडियम को आप कैसे डिफाइन करेंगे? इलनेस से, हेटर्ड से, ऑडिटी से या डेवियस से। तो अगर बच्चों इस वर्ड को आप ध्यान से देखेंगे तो ओडियम वर्ड होता कैसा है, ध्यान से देखें। ओडियम का मीन्स है बिटरनेस से, बिटरनेस।
यानी कि बीच में कटुता आना, हेटर्ड आना, तो आंसर आपका क्या बन जाएगा? सी। और बेसिकली हेटर्डनेस कैसे आती है? Just because of the actions done by one person. जो वो एक्शन करता है उनसे ओडियम बनता है, का मतलब है हमारे बीच में हेटर्ड बनती है। नेक्स्ट वर्ड पे आएँगे बच्चों, a wise man puts past rancour. Rancour का आपको मीन्स बताना है, डिसलाइक, हेटर्ड, डिवीजन या क्रिटिसिज्म, क्या बनाएँगे आप? यस बच्चों, rancour. A wise man puts past rancour behind and moves ahead, मतलब वो आगे बढ़ जाता है। तो रैंकोर का मीन्स भी अगेन क्या है बच्चों? हेटर्ड। जो पास्ट की हेटर्ड उसके मन में होती है उनको हटा के वो आगे बढ़ जाता है। अच्छा, आबिदा, आबिदा अगर डिफिकल्ट करो, बस यही एक तरीका है। जैसे जितने वर्ड्स हम यहाँ पे डेली करें, अगर आप इतने भी करते जाएँगे तो कुछ समय बाद आपकी vocabulary स्ट्रांग हो जाएगी, बढ़िया हो जाएगी। You will be feeling good, correct. तो इसको बिल्कुल करें, बस यही एक ऑप्शन है सबसे बढ़िया, बेस्ट ऑप्शन है कि स्टार्ट वर्किंग ऑन दिस। तो बच्चों देखो अगले वर्ड पे आते हैं सिंटिलेटिंग। सिंटिलेटिंग का क्या मीन्स बनेगा? वी सॉ सिंटिलेटिंग फायरवर्क्स। तो फायरवर्क्स का मीन्स है बच्चों जो हम पटाखे कहते हैं, है ना, पटाखे जो होते हैं वो सब क्या है? फायरवर्क्स हैं। तो scintillating display, scintillating fireworks display, तो फैसिनेटिंग, अनफॉरगेटिंग, स्पार्कलिंग या कैसा? तो बच्चों हमेशा वो कैसा होता है? स्पार्कलिंग, चमकता हुआ, है ना, स्पार्कल स्पार्कल चमकते रहते हैं, इस तरह का होता है। तो आंसर आपका डी बनेगा। एग्जैक्टली, बहुत अच्छे सबिया, अंजू, करेक्ट बात है। तो आंसर हमारा स्पार्कलिंग। तो देखो सिंटिलेटिंग स्पार्कलिंग होता है, ये हमें ध्यान रखना है बच्चों, बिल्कुल ठीक है राखी। The pact has been in effect for 20 years. ये जो पैक्ट है बच्चों ये कब से? 20 साल से रह चुका है इफेक्ट में। तो क्या बनेगा? लीज, ट्रेंड, ट्रीटी या मोनार्की? क्या बनाएँगे आप? ट्रीट, अगर पैक्ट का मीन्स देखें तो बच्चों यहाँ पे क्या बनेगा? ए, एग्जैक्टली, बिल्कुल सही है जूली, आबिदा बिल्कुल सही है, अंजू देखो आप वर्क कर रही हैं बहुत अच्छे से, ज्योति गुड। ये ए बनेगा बच्चों, ए का मीन्स है ट्रीटी, तो ट्रीटी हमारी होती है वो pact. Getting everyone? 10 number, he had a reputation of being a prudent businessman. तो बच्चों प्रूडेंट का मीन्स बताएँगे, प्रूडेंट बिजनेसमैन जो सबका ख्याल रख सके। बी, एग्जैक्टली राखी, ये बी बनेगा बच्चों, इसका मीन्स है केयरफुल से। समझ में आ गई सब बच्चों को? बहुत अच्छे, ज्योति, जूली, अनम, आबिदा, सबिया, अंजू, बिल्कुल ठीक है बच्चों। ये क्या बनेगा हमारा? केयरफुल, राइट एवरीवन। अगला देखते हैं। अब देखो ये इडियम्स फ्रेजेस हैं बच्चों आपकी। I have recently changed my job and I am going to have teething problems. तो मैंने चेंज की है अपनी जॉब और मुझे टीदिंग प्रॉब्लम हो गई है। टीदिंग का मीन्स है ऐसा लगता है टीथ में हमारे प्रॉब्लम हो गई हो। तो बच्चों टीदिंग प्रॉब्लम बेसिकली होती है डिफिकल्टी एट द स्टार्ट। समझ में आ रही है बात आपको? डिफिकल्टी एट द स्टार्ट, शुरुआत में डिफिकल्टी होना। जी हिमांशी गुड मॉर्निंग। तो बच्चों आंसर हमारा टीदिंग प्रॉब्लम का क्या बनेगा? Difficulty at the start, correct everyone. क्योंकि जब भी आप चेंज करते हैं तो शुरुआत में आपको डिफिकल्टी होती होती है। जैसे मॉर्निंग में उठना शुरू कर देंगे बच्चों प्रॉब्लम होगी, लेकिन याद रखो कि कुछ दिन बाद आपको अच्छा लगने लगेगा जब आपका कोर्स आगे बढ़ेगा, सिलेबस आगे बढ़ेगा, कॉन्फिडेंट होंगे, करेक्ट एवरीवन। जैसे हिमांशी को मैं देख सकता हूं, गुड मॉर्निंग हिमांशी का, and Himanshi has scored 97 out of 125। ये बहुत अच्छी बात है, I like this. All right Himanshi. तो हिमांशी ने अपना स्कोर 97 बताया जो कि बहुत अच्छा अचीवमेंट है। तो कई बच्चों का है 90 प्लस कल वाले पेपर में, तो ये बहुत अच्छी बात है बच्चों। ये समझ लें 90 प्लस अगर आपका है तो आप लोग, आप लोग मतलब सेफ जोन में हैं। सब बच्चे ये देखेंगे सेफ जोन में हैं, करेक्ट एवरीवन। अगला देखो बच्चों, और, और टाइम का बच्चों कुछ भी पता नहीं चलता, टाइम का कुछ पता नहीं चलता है, रिजल्ट आए और आप डन, ऐसे होता है बस सीधे, है ना, क्योंकि इसमें ना इंटरव्यू है ना कुछ है, आपका बस डन ही हो जाना है एक बार अगर हुआ तो। अगला देखेंगे बच्चों 12 number, the soldiers fought tooth and nail to save their country. तो बच्चों टूथ एंड नेल का क्या बनेगा? टूथ का मीन्स है दांतों से, नाखूनों से, हर चीज को लगा दिया। अच्छा जूली का 90 है, बहुत अच्छे Julie, Julie has scored 90, it's good. तो बस ये समझ लो 90 भी आपका दिक्कत में नहीं है, <clears throat> दिक्कत में 90 से जो लेस है उनको सोचने की जरूरत है एक बार। Very good Abida, Abida had scored 95, बहुत अच्छे। तो देखो आबिदा 95, जूली ने 90 किए हैं और बच्चों हम देखें हिमांशी ने 97 किए हैं, बहुत अच्छे। बस इसको बना के लेके चलना है एवरीबडी को, इसको बच्चों मेंटेन करना है आपको, है ना। आगे देखते हैं तो देखो टूथ एंड नेल तो क्या बनाया बच्चों, राखी ने डी का है, बिल्कुल सही है। ए नहीं नहीं, इसका बनेंगे विद स्ट्रेंथ एंड फ्यूरी, मतलब इसमें टूथ एंड नेल तब निकालते हैं जब फ्यूरी होते हैं, आप गुस्से में होते हैं और स्ट्रेंथ पूरी लगा देते हो, विद स्ट्रेंथ एंड फ्यूरी, इसको हम बनाएंगे। राखी आंसर की बेटा आने वाली है, हो सकता है एक वीक के अंदर दे दें, ये भी हो सकता है।
बी बिल्कुल सही है बच्चों। अगला देखते हैं, Chetan is very upset because the new manager always picks on him. तो पिक ऑन, पिक ऑन का मीन्स क्या बनेगा? वोर सिवियरली, ट्रीट्स बैडली, एडवाइजेज या सेलेक्ट। देखो इनसे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा बच्चों, ना ही वॉर सिवियरली, ट्रीट्स बैडली बनेगा। तो आंसर हमारा क्या बन जाएगा? डी, बिल्कुल सही है अंजू। तो आंसर हमारा बच्चों बनेगा ट्रीट्स बैडली। तो पिक ऑन का मीन्स होता है P I C K, pick on का मीन्स होता है कि treat badly. If you read between the lines, तो रीड बिटवीन द लाइंस का मीन्स क्या बनेगा? लाइनों के बीच में किसको पढ़ते हैं आप बच्चों? Can read, can read living lines in between, या can read a lot quicker, या know what the writer thinks, या can read the writing language. तो बच्चों रीड बिटवीन द लाइंस होता है उसकी थॉट्स कि वहां पे वो कहना क्या चाहता है राइटर, तो राइटर्स थिंकिंग। सी बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे बच्चों, राइटर की थिंकिंग को हम यहां पे देखते हैं। अगला देखो बच्चों, to throw, to throw dust in one's eyes, to throw dust in one's eyes, किसी की आंखों में धूल झोंकना, सीधा सा मीन्स इसका क्या होता है बच्चों? उसको धोखा देना, टू डिसीव। बिल्कुल सही आंसर है राखी, करेक्ट बच्चों, पूनम करेक्ट। तो आंसर आपका बी जाएगा यहाँ पे, सबिया बिल्कुल ठीक है, अंजू, आबिदा। तो बच्चों जब मैं कहता हूं to throw dust in one eyes, धूल झोंकना, इसका मीन्स है डिसीव करना, उसे धोखा देना। 16, he is cut above, he is cut above all the other boys in the group. तो बच्चों अगर कट अबोव है मतलब उसे काट के सबसे ऊपर लगा दिया गया, इसका मतलब क्वाइट टॉलर नहीं, मोर एक्टिव नहीं, a little rather superior to, भाई सुपीरियर तो सबसे अलग दिखता है ना, तो आंसर हमारा क्या बनेगा कट अबोव का, यहां पे बनेगा बच्चों रेदर सुपीरियर टू, तो डी आंसर बनाएंगे अंजू, ज्योति, फैजन, नीलम, बहुत अच्छे बच्चों। अगले पे आते हैं हम, as soon as the police arrived the bank robber showed the white flag, है ना। तो बच्चों बताओ व्हाइट फ्लैग शो करने का मीन्स क्या होता है? Calmly left the scene, surrendered, ran away या फिर वर इंसेंस्ड। ओके ओके, बहुत अच्छे बच्चों, बी बनेगा जूली, करेक्ट बात है अंजू। बच्चों इसका मीन्स बनेगा showed the white flag. White, white flag आप तब दिखाते हैं जब आप शांति चाहते हैं, इसका मतलब आपने सरेंडर कर दिया है, तो answer would be surrendered, right बच्चों, बिल्कुल ठीक है फैजन, ज्योति, करेक्ट हो गया आंसर आपका, नीलम जी। तो शो व्हाइट फ्लैग का मीन्स है सरेंडर करना। To cut one short, to cut one short, to love one, to insult, criticise या बच्चों इंटरप्ट वन। अगर आप इसको ऐसे समझ लेंगे अगर आप किसी मोबाइल के वायर को शॉर्ट काट देते हैं तो इसका मतलब बच्चों क्या हुआ, आप उसे इंटरप्ट कर रहे हैं। एग्जैक्टली डी बनेगा अंजू जी सभी बिल्कुल ठीक है बच्चों, इसका मीन्स बनेगा डी टू इंटरप्ट वन। तो कट शॉर्ट का मीन्स होता है, कट वन शॉर्ट का मीन्स होता है बच्चों इंटरप्ट करना, है ना, इंटरप्शन, रुकावट। I am tired of the rat race. तो बच्चों बताओ रैट रेस होती क्या है? What do we mean by rat race? Corruption, misery, unpleasant sight या बच्चों फियर्स कंपटीशन। क्या मीन्स बनाएंगे हम रैट रेस का? आपने सुना होगा चूहों की दौड़, रैट की रेस। सी और डी, ओके ठीक है, पूनम ने डी आंसर दिया। अगर हम ध्यान से देखिए बच्चों ये अनप्लेजेंट साइट होती है, तो रेस रेट बेसिकली जब आप देखते हैं तो देखते हैं बहुत खतरनाक तरीके से वो दौड़ते हैं, अनप्लेजेंट लगता है, बढ़िया नहीं लगता आपको। तो आंसर बच्चों हमारा क्या बनेगा? सी, अनप्लेजेंट। तो रेट रेस का मीन्स है अनप्लेजेंट साइट, ये आपको ध्यान रखना है। बना सकते हैं सब बच्चे। अगले वर्ड पे आते हैं। Sachin is an indifferent student, he is often all at sea. तो ऑल एट सी का मीन्स क्या होता है बच्चों? देखो ये सी है, इधर ये सी है बहुत बड़ा, आप यहाँ पे खड़े हुए हैं, है ना, देख रहे हैं इधर को कि मैं क्या करूं, इधर को देख रहे हैं। अब देखो जब आप सी पे होते हैं आपको समझ में नहीं आता कि कहां जाना है, क्या करना है, ठीक है। तो इसी को हम कहते हैं ऑल एट सी का मीन्स है कंप्लीटली कंफ्यूज्ड। हम कंप्लीटली कंफ्यूज हो जाते हैं। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि सी के अंदर आ सकते हैं बच्चों, ये बहुत बड़ा सी है, आप यहाँ पे इस तरह से इतने से हैं, चारों तरफ आपको कुछ भी नहीं दिखता, सिर्फ पानी पानी दिखता है, कंफ्यूज हो जाते हैं आप, क्या करूं मैं, कहां जाऊं। There has been a lack of efficiency in all the crucial sectors, areas of the working of public sector, understand. तो देखो बच्चों क्या है यहाँ पे, अगर हम इस वर्ड को लेंगे एक मिनट, तो यहां पे बच्चों देयर हैज बीन अ, यहां पे हमें फिलअप करना है, इसमें भरना है। जी बताओ सी में बच्चों, अ, 21 में क्या भरेंगे? सी बिल्कुल सही है बच्चों। सी को अगर हम देखें तो इसका मीन्स क्या बनेगा, लेट मी टेल यू बच्चों। अगर हम सी का मीन्स देखें तो सीधी सी बात है हमारा बनेगा कॉन्स्पिकुअस। कॉन्स्पिकुअस का मीन्स क्या होता है? क्लियरली विजिबल, ऐसी कोई चीज जो क्लियरली विजिबल हो। ऐसे वर्ड बच्चों बहुत आते हैं वहां पे कॉन्स्पिकुअस, क्योंकि ये नॉर्मल लाइफ में बोला जाने वाला नहीं है, डेली लाइफ में बोला जाने वाला नहीं है, तो ऐसे वर्ड्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो there has been a conspicuous lack of efficiency, क्या मीन्स है? Clearly visible lack of efficiency. Question number 22, the shepherd was looking after the, तो क्या गैंग, फ्लॉक, क्रू या बच्चों फ्लीट। शीप का, भेड़ का जो झुंड होता है उसे क्या कहते हैं आप बताइए?
जो शीप का झुंड होता है, डी फ्लॉक, बिल्कुल सही आंसर है बच्चों। और देखो फ्लॉक शीप का तो होता ही होता है बच्चों, बर्ड्स का भी यही होता है। जो हम बर्ड्स की बात करते हैं उसका भी हमें कौन मिलेगा? फ्लॉक। समझ में आ गया सबको? अगला वर्ड देखेंगे बच्चों हम। The managing director treated the employees to a precious, stupendous, thriving या बच्चों सम्पटुअस। बताइए क्या आंसर बनेगा? The managing director treated the employees to a thriving lunch, stupendous, precious या बच्चों हाँ सम्पटुअस। बच्चों सम्पटुअस का मीन्स होता है गुड एंड कॉस्टली लुकिंग, मतलब जो हमें कॉस्टली सा दिखाई दे, गुड बढ़िया सा दिखाई दे, वही क्या होता है हमारा सम्पटुअस, है ना, महँगा सा, बढ़िया सा, जबरदस्त सा। अगले पे आते हैं 24, a politician's speech must be read, कैसे पढ़ा जाना चाहिए? Must be read between the lines, between the lines, है ना, meaning it may have a, अब बच्चों इसमें भी हमें थोड़ा सा करेक्शन यहां लास्ट में भरना है आपको, it may have a meaning, तो बताओ क्या मीनिंग यहां पे रहेगा, डबल मीनिंग, इसका कोई डबल मीनिंग हो सकता है, बिल्कुल ठीक है बच्चों, ये बी बन जाएगा आपका, है ना, दो वर्ड आएंगे। अगला देखेंगे 25, those who live in this particular houses should not throw this at others, क्या बनाएंगे बच्चों आप इसमें? 23 का डी, ठीक है जी, ज्योति डी बिल्कुल ठीक है। सो 25 का बच्चों क्या बनाएंगे? बी आप कह रहे हैं, क्या होना चाहिए 25 का? डी एग्जैक्टली, जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों पे पत्थर नहीं फेंका करते, याद आ गया बच्चों, वही डायलॉग है सेंटेंस में। 26 को देखते हैं, I write a letter to you, आगे देखो dash dash dash, tentatively the dates of the programme, तो क्या बताओ, इंडिकेटिंग, अर्जिंग, इन्वॉल्विंग या बच्चों गाइडिंग, क्या आंसर बनेगा हमारा? 26 का डी बिल्कुल सही है अंजू, करेक्ट बात है राखी। तो बच्चों I write a letter to you indicating tentatively dates of the programmes, तो इंडिकेटिंग का मीन्स है उसकी तरफ इशारा करते हुए। Contemporary economic development, contemporary economic development differs, देखो बच्चों डिफर करता है naturally from the industrial revolution, unlikely, markedly या बच्चों लिटरली। तो आंसर क्या बनाएंगे आप? What should be the answer here?
हाँ जी, डी बनेगा बिल्कुल आबिदा राखी। बच्चों इसका मीन्स है मार्केडली, है ना, मार्क किया हुआ, ऐसे समझ लो, markedly from the industrial revolution का मतलब है कई मार्क से डिफरेंस बनाना, तो differs markedly from the industrial revolution of nineteen century. Ravi had to, Ravi had to drop his plan of going to picnic as he had certain, तो बच्चों सर्टेन क्या, ऑब्जर्वेशंस, कमिटमेंट्स, प्रिपरेशंस या फिर अर्जेंसीज, किसको भरेंगे आप? <clears throat> What should be the answer of 28? Yes बच्चों, डी बिल्कुल सही है बच्चों। उसे क्या करने थे, he had certain commitments to meet during that period. ठीक है बच्चों, आंसर आपका डी बनेगा। अभी देखेंगे 29 को देखेंगे, it was hot that day and the cable suffered the brunt of the heat. तो बताओ क्या, इट वाज ट्रेचरसली, एक्सेप्टेबली, अनफेमिंगली, अनफेलिंगली या बच्चों अनबिलीवेबली। यस संजू बिल्कुल सही है। 29 का बच्चों क्या बनेगा, अनबिलीवेबली। हम कहते हैं ना किसी चीज के लिए जो हम, हमें ना लगे, it was unbelievably hot that day and the cable suffered the brunt of heat. बिल्कुल सही है बच्चों, सही है सभी आप, एग्जैक्टली आबिदा। अब बच्चों देखते हैं ट्वेंटी थर्टी को, थर्टी में लिखा है आई विटनेस, तो यहाँ पे आपको फिलअप करना है। The news reporter gave a graphic description of how fireworks fire broke out, कि कैसे फायर ब्रोक आउट हो गई। तो बताओ क्या करेगा, रिपोर्टिंग आई विटनेस, ऑब्जर्विंग, कॉटिंग या बच्चों सीइंग। जो आई विटनेस होता है वो क्या करता है मुझे बताइए। हाँ जी कॉटिंग होगा अंजू, बिल्कुल सही है। तो बच्चों इसमें कॉटिंग बनाएँगे तो डी आंसर बनेगा। कॉटिंग आई विटनेस, यानी कि आई विटनेस को कोट करते हुए news reporter give graphic description of how fire broke out. Done बच्चों, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बच्चों कंप्लीट हो गए हैं, फॉलो अप करना है आपको पीडीएफ के लिए। और हमारा एक्टिविटी टाइम है, आपको इस वर्ड को बताना है, the violence erupted because of the zealot. तो यहाँ पे जो वर्ड है बच्चों वो जीलेट है, जीलेट वर्ड को आपको पकड़ना है। You need to answer this word in the comment box. Comment box में आपको बच्चों आंसर करना है। तो देखो यही हमारी स्ट्रेटजी है। मैं फिर से सब बच्चों को कहता हूं, आपने कल देखा एग्जाम में हमारा एक छोटा सा effort, I would say it small effort, है ना, काफी फ्रूटफुल हुआ है, काफी बच्चों को इसमें हेल्प मिली है। मतलब मैं बता दूं टोटली तो ये हेल्प ही है, एक बढ़िया हेल्प है। तो बच्चों इसी पे वर्क करें और लगातार क्लास में आए, बस ये मैं कहना चाहता हूं। क्योंकि ये जो लाइव क्लास है आपकी, इसमें आता है ना, बाद में रिकॉर्डिंग देखते हैं उसमें इतना मजा नहीं आता, इसको लाइव देखने में मजा है। आप कमेंट कर सकें, आप पूछ सकें, आप इसमें बता सकें, आप अपने माइंड को यूज कर सकें, ये सारा कुछ होना है।
तो चलिए बच्चों, आज इस वर्क को यहीं पे ओवर करते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक जरूर करना है सब बच्चों को, है ना। तो चलिए मिलते हैं इवनिंग में और कल मॉर्निंग में। थैंक यू सो मच बच्चों, हैव अ ग्रेट टाइम।